नमस्कार दोस्तों आज हम बताते हैं कि मेटर को मसीन में कैसे छीलते हैं तो चलिए वीडियो बनाना शुरू करते हैं पहला टिप हमारा ये देखिए सर्व के पैकेट से है जो कि हम खोल देते हैं तो फिर ऐसे ही पड़ा रहता है ये इसमें गिर जाता है अगर नहीं भर पाते हैं किसी डब्बे में तो उसके लिए बहुत ही अच्छा एडिया है ये देखिए ये हमने बोटल का उपर का हिस्सा ले लिया है बहुत ही कम काटके और इसे हम इस तरह निकालेंगे और इसमें कटे हुए से में इसको फिट कर देंगे ये देखिए इस तरह इसमें डाल देंगे ये देखिए इस तरह इस तरह डाल के अब इससे हम इसमें टेप लगा देंगे ये देखिए टेप लेके अच्छे से से टाइट करके इसको कवर कर देंगे ये देखिए इस तरह हम टेप लगा देंगे दो तीन बार इसमें लपेट के अच्छे से से अब इसे हम कट कर देंगे ये देखियो अच्छे से ये कवर हो चुका है अब इसकी हम कैप लगा के कहीं भी रख सकते हैं बिल्कुल भी नहीं गिरेगा कहीं भी जब भी यूज करना होगा तो इसे हम खोल के निकाल लेंगे और फिर दुवारा से बंद करके अपनी जगह पर इसे रख देंगे ये देखिये बहुत अच्छे से निकला आता है इस तरह निकाल के बंद करके जब भी यूज करना होगा तो इसे खोल के यूज कर लेंगे अगला टिप हमारा है यह देखिए बच्चे छोटे छोटे बच्चे होते तो पेंच चला देते हैं किसी पर यह देखिए पर्स पर इस तरह चला दिया है तो इससे क्या करेंगे यह सैनिटाजर लिया है और थोड़ा रूई इस प्रे करके ऐसे अच्छे से चुटा देंगे एक तरह बहुत यह क्चे से यह छूट जाएगा दसे बिलकुल साफ हो गयह कि तो इस तरह आप यह छूटा सकते हैं कहीं भी पैन चला है कि अगला टिप हमारा मिक्शी के जग से है कभी कभी हमारा ब्लेड जाम हो जाता है यह देखिए कभी कभी ब्लेड बहुत ज़्यादा जाम हो जाते हैं तो उसके लिए क्या करेंगे यह सरसु का तेल लेंगे हम अच्छे से इसे लगा देंगे चारू तरप इसमें नीचे यह देखिए इस तरह तेल का ही प्रियोग करें सरसु का तेल क्योंकि यह जमता नहीं है लिक्ट फॉर्म में रहता है यह देखिए इस तरह लगा के रख देंगे तो अच्छे से यह काम करने लगेगा अगला टिप हमारा अध्रक से है क्य गणुकल हिए से यह दो एक डब्बे में इसे भरके रखेंगे और यह मेठा सोड़ा ले लेंगे हम एक चमच और इसमें डालके अच्छे से लगा को बंकरके अच्छे से ला देंगे जो की चारू तरप ए क्याग मिक्स हो जाए यह देखिए इस तरह आब इसम रख देंग तो आरा हम से ये चार-पांच मैने तक इस्टोर बना रहेगा अगला टिप हमारा मसीन से है ये देखिए पासी मसीन हम चलाते हैं कपड़े दुलते हैं तो कभी-कभी साफ करना भूल जाते हैं तो इसे अच्छे से साफ करना चाहिए ये देखिए कुछ ऐसे पाट होते हैं इनमें ये देखिए ये कपड़ों के रे से इसमें फस जाते हैं ये देखिए इस तरह हम इनको साफ कर देंगे अच्छे से निकालके हाँ से कर दें या कोई ब्रस ले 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 उससे कर दें अच्छे से धुल दें इसको देखिए दोनों तरफ को अच्छे से साफ करके दिखाते हैं कितना गंदा है यह यह देखिए कितनी गंदगी जमा हो जाती है कपड़ों की तो यह देखिए दोस्तों हमने साफ कर दिया अब इसे हम लगा देते हैं मसीन में यह देखिए लगा दिया हमने इसे तो यह देखिए दोस्तों मतर चीलेंगे मतर जब चीलते हैं तो बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है यह देखिए हाथ दर्द करने लगते हैं तो उसके लिए हम क्या करेंगे गरम पानी लेंगे मतर को इसमें डाल देंगे 5isti तक इसमें डली रहने नेंगे, इससे मतर सौप्ट हो जाएगी उसके बाद हम छील के दिखाते हैं ये देखिए 5 विनित हो चुके हैं मतर हम छीलेंगे बहुत अच्छे से ये निकल आती है ये देखे बहुत अच्छे से छिल जाती है तो दोस्तों हमारी वीडियो कर पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें शेर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और जरूर बताएं कि कौन सी टिफ हमारी आप लोगों को पसंद आती है थेंक यू